Hello friends, Zaika India Ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे masoor pulao की रेसिपी, जिसे आलू masoor pulao के नाम से भी जाना जाता है। इस pulao के साथ खाए जाने वाली चटनी की रेसिपी भी हम आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Veg masoor pulao बनाने के लिए हमने 500 ग्राम बासमती चावल को दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धो लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे 200 ग्राम मसूर। इन मसूर को भी हमने दो से तीन बार पानी से अच्छी तरह धो लिया है। चावल और मसूर को हम आधे घंटे के लिए पानी में भिगो देंगे। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन में आठ टेबलस्पून जितना तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें हम खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसालों में हमने लिया है हाफ टी स्पून जीरा, एक तेज पत्ता, पाँच लौंग, एक दालचीनी, पाँच काली मिर्च और एक फूल। इन खड़े मसालों को हम कुछ सेकंड तक तेल में अच्छे से सोटे कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज। और प्याज को हमें तेल में तब तक फ्राई करना है जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। एक से डेढ़ मिनट के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। टमाटर को भी हम कुछ देर तक फ्राई कर लेंगे जब तक ये थोड़े सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज और टमाटर को तेल में अच्छे से फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। साथ ही में हमें इसमें सूखे मसाले ऐड कर देने हैं। तो हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ टीस्पून नमक। नमक की क्वांटिटी आप अपने स्वाद के हिसाब से भी मेज़र कर सकते हैं। और ऐड कर देंगे एक टीस्पून धनिया पाउडर। साथ ही में ऐड कर देंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इन मसालों को कुछ देर तक भूनेंगे। लो फ्लेम पर हमने मसालों को पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लिया। अब हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो 500 ग्राम चावल और 200 ग्राम मसूर के लिए हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ लीटर पानी। मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। एक उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए बासमती चावल और मसूर।
साथ ही में ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ के आलू। इन आलू को इस तरह से हमने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है और ऐड कर देंगे दो हरी मिर्च। हरी मिर्च को भी हमने इस तरह से बड़े टुकड़ों में और सेंटर में से कट कर लिया। मिक्स कर लेंगे और ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया हम इसमें दो टेबलस्पून जितना ऐड करेंगे। हरे धनिया की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसे ढक कर हाई फ्लेम पर तब तक पकाएंगे जब तक इसका पानी सूखने ना लगे। pulao को हमने पकने के लिए रख दिया है, तब तक हम इसकी चटनी तैयार कर लेते हैं। चटनी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक नारियल लिया है और इस नारियल की हमने इस तरह से स्लाइसिस कर ली। साथ ही में हमने यहाँ पर लिया है एक कप हरा धनिया। हरे धनिया को हम इसकी डंडी के साथ ही लेंगे और ली है पाँच छोटी हरी मिर्च, आधा कप पुदीने के पत्ते और बीस लहसुन की कलियाँ। इन सारे इंग्रेडिएंट को हमें मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेना है। नारियल, हरे धनिए, पुदीने के पत्ते, हरी मिर्च और लहसुन को मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हाफ़ टी स्पून नमक और ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून जीरा। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और मिक्सी जार में हमें इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। हमने इसे मिक्सी जार में अच्छे से ग्राइंड कर लिया। साथ ही में हमारी चटनी बनकर तैयार है। इसे हाई फ्लेम पर पकते हुए पाँच मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि इसका पानी जो है वो सूखने लगा है। इस स्टेज पर इसे एक बार चेक कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हमें इसे ढक कर 20 से 25 मिनट के लिए पका लेना है। तो हमने इसे लो फ्लेम पर 20 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है। ये देखिए, masoor pulao बन चुकी है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है masoor pulao. इसे सर्व करेंगे हमारी बनाई हुई चटनी के साथ। देखिए, आप इस masoor pulao को रायते या फिर अचार के साथ भी सर्व कर सकते हैं। चटनी, रायता या फिर अचार के बगैर भी ये मसालेदार pulao बहुत टेस्टी लगती है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।